ये देखिए, आज मैं आपके लिए क्या लेकर के आई हूँ। बहुत ही स्वादिष्ट लगने वाली मिक्स वेज बनाई है आज मैंने, बिल्कुल हलवाई स्टाइल में। शादी ब्याह में जाते हैं तो वहाँ पे हम इस तरह की सब्ज़ी खाते हैं, बहुत अच्छी लगती है। मुझे तो बहुत अच्छी लगती है, आप लोगों को पता नहीं कैसी लगती है, तो इसलिए आप भी बना करके देखना, आपको भी बहुत पसंद आएगी। और जल्दी बनने वाली सब्ज़ी, इतना टाइम भी नहीं लगता, लेकिन लगती बहुत अच्छी है वाकई में। तो इसलिए आप बनाना और वीडियो पूरी देखना और सब्सक्राइब करना चैनल को, वीडियो लाइक करना, वीडियो शेयर करना और कमेंट्स करके मुझे बताना कि आपको मेरी वीडियो कैसी लग रही है। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका अपना ALBELA KITCHEN में। देखिए, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही स्वादिष्ट सी बनने वाली सब्जी बनाऊंगी जो आप सबको बहुत अच्छी लगेगी। ये देखिए, ये कुछ सब्जियां हैं, इसके अलावा भी और सब्जी लूँगी मैं। टमाटर है, पत्ता गोभी है, गाजर थी और गोभी थी, मटर लिए, प्याज लिए। ये देखिए, अब कढ़ाई में ले लेंगे हम तेल, उसको गर्म कर लेंगे और इसमें मैं अब डाल दूँगी गाजर, क्योंकि गाजर थोड़ी हार्ड है, पहले इनको ही थोड़ा सा गलाऊंगी। अब इसमें मैं गोभी भी डाल दी। ये देखिए, इसको भी थोड़ा फ्राई कर लेंगे और जब ये थोड़ा गल जाए, अच्छे से लगे कि आपको ये तैयार है, तो इनको हम एक बर्तन में निकाल लेंगे अलग से। इस तरह से इसको अलग निकाल लेंगे। फिर हम इसी तेल में दूसरी सब्जियां डाल देंगे। अब ये पूरा निकालने के बाद देखिए, मैंने बैंगन भी लिए थे। आपको जो पसंद हो सब्जी डाल सकते हो आप, कटहल भी डाल सकते हो आप इसमें। आप कटहल को थोड़ा सा बॉईल करके उसको फिर फ्राई कर लेना पानी निकालने के बाद। अब देखिए, इसको भी मैं अच्छे से सेक लूँगी, थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा, फिर इसको भी निकाल लूँगी इस तरह से। और इसके बाद अब मैं इसमें डाल दूँगी आलू। ये अब आलू डाल दी मैंने। आलू को भी अच्छे से भून लूँगी इस तेली में। और अब मैं डाल लूँगी इसमें प्याज। जो प्याज मैंने दो प्याज लिए थे, बड़े मोटे मोटे से काट लिया था इनको। कच्चे प्याज का भी सब्जी में अलग ही स्वाद आता है। अगर आप नहीं खाते प्याज तो उसको मत डालना। और अब इसमें मैंने मटर भी डाल दिए। मटर भी कच्चे थे, बॉयल नहीं किए। इनको भी इसी में सेक लूँगी अच्छे से, क्योंकि ये इसी में गल जाएंगे थोड़ा। फिर उसके बाद जब सब्जी बनाएंगे तो उसमें पक जाएंगे। अब ये हो गए हैं तैयार। देखिए, मैं इस पर लगा के देख रही थी तो ये आलू गलने लगे हैं थोड़ा। अब इनको मैं निकाल लूँगी। ये है पत्ता गोभी। अगर पत्ता गोभी आपको पसंद है तो आप डालना, अगर नहीं पसंद है तो मत डालना। इसको भी इस तरह से फ्राई कर लिया और निकाल लिया। पत्ता गोभी भी मैंने थोड़ा बड़ा बड़ा ही काटा था, बारीक नहीं काटा था। और ये है मोटी मिर्च जो अचार वाली होती है, ये भी मैंने तीन चार ले ली थी। इनका भी स्वाद बहुत अच्छा आता है सब्जी में।
इनको भी सेक लूँगी। ये देखिए, कढ़ाई मेरी थोड़ी सी इसका जो तला है वो थोड़ा हल्का है, इसलिए लगने लग जाता है, इसमें जल्दी जलने लग जाती है। अब ये डाल लिया मैंने इसमें जीरा। अब थोड़ा सा मैंने तेल और लिया था इसमें, ज़्यादा तेल नहीं लूँगी, सरसों का तेल है और उसमें जीरा डाला और ये तेज़ पत्ता डाल दिया। अब इसको सेक लूँगी थोड़ा सा। उसके बाद ये है अदरक और लहसुन का पेस्ट, इसको भी अच्छे से सेक लूँगी। अब ये डाल दिया मैंने फिर बारीक काटे हुए दो प्याज। अभी आपको लग रहा हो कि तेल बहुत कम है, लेकिन जो सब्ज़ी हमने तेल में सेकी है उनके अंदर भी तेल है, इसलिए फिर जब मैं वो डालूँगी तो वो तेल छोड़ देंगे अपना इसके अंदर। इस तरह से इसको सेक लूँगी। अब ये भुन जाए तो इसके बाद मैं सारी सब्जियाँ इसमें जो मैंने करके रखी थी, ये हींग डाल दिया मैंने थोड़ा सा। और इसके बाद डाल दूँगी मैं टमाटर जो काट के रखे थे, तो इनको भी थोड़ा सा गलाऊँगी, ज़्यादा नहीं गलाऊँगी, थोड़ा ही गलाऊँगी। उसके बाद हल्दी और लाल मिर्च ये डाल दी मैंने, लाल मिर्च। अब इनको भी चला लूँगी अच्छे से। उसके बाद अब डाल दी मैंने सारी सब्जियाँ और ये थोड़ी सी हरी मिर्च कटी हुई बारीक वाली। अब नमक डाल दूँगी स्वाद के अनुसार, जैसा आप नमक खाते हैं आप अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा। और इसको अब करेंगे अच्छे से मिक्स, पूरा अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये अब आपकी सब्ज़ी जल्दी ही तैयार हो जाएगी। इसमें ना ही कोई पानी डालना है आपको, बस थोड़ा सा गैस को थोड़ा स्लो करें और ढक्कन लगा करके इसको रख दें। ये देखिए अभी मैं थोड़ा देखा कि अभी तैयार है या नहीं, अभी इसको मैं थोड़ा सा और पकाऊंगी ढक्कन लगा करके। ये देखिए अब हमारी सब्ज़ी है बिल्कुल तैयार। चलिए मैं दिखाती हूँ, देखिए कैसी खिली खिली सब्ज़ी बन करके तैयार हुई है हमारी। देखिए और कितनी अच्छी कलरफुल सब्ज़ी लग रही है एकदम। ये थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे। अभी मैं डालूँगी इसमें थोड़े से मसाले। ये डाल दिया मैंने गरम मसाला, ये धनिया पाउडर है और ये किचन किंग है। बस इसमें ये तीन मसाले डालूँगी और इसको थोड़ा सा इसी तरह से मिलाऊँगी और एक दो मिनट के लिए गैस पर ही रखूँगी और इसको फिर मैं सर्व करती हूँ। चलिए आपके लिए ये देखिए कितनी अच्छी तैयार हुई है सब्ज़ी बन करके। इसको आप पूरी पराठा जिसके साथ आप खाना चाहें उसके साथ खा सकते हैं, बहुत अच्छी लगती है। इसलिए आप एक बार बनाना ज़रूर, खाना, फिर मुझे बताना कि आपको सब्ज़ी कैसी लगी। ये देखिए जो भी आपने डाला है सब एक एक अलग अलग है, कोई मतलब इस तरह से मिला नहीं है कि खिली खिली सब्ज़ी बनेगी आपकी, बहुत अच्छी। और ये जो मिर्चें हैं, मिर्चें मैंने तवे पे फ्राई की थी, थोड़ा सा इनको बीच में कट लगा करके और उसमें थोड़ा सा कट लगाया और तेल डाल करके तवे पे उसको अच्छे से सेका। इसमें भी आप थोड़ा सा नमक डाल लें और इसको भी आप पूरी पराठे के साथ खाएं तो बहुत अच्छा लगता है, एक अचार की तरह लगती है ये भी, स्वाद डबल हो जाएगा आपके। आप इसको पूरी नान रोटी जिसके साथ खाना चाहे खा सकते हैं। ये देखिए, तो इसलिए बनाना ज़रूर, फिर मुझे बताना कि आपको कैसी लगी। मेरी वीडियो देखने के लिए।